हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज हम करेंगे जो क्लास टेंथ है आपका, क्लास टेंथ का हम एक मिनट मैं भी थोड़ा सा इसको इंक छोटा कर लूँ। ओके, सो क्लास टेंथ का मैं अभी जो स्टार्ट करने वाला हूँ, जो ये MCQ'S वाला सीरीज टर्म वन के लिए। सो स्टार्ट करते हैं ये थ्योरी अभी हम करेंगे डिस्कशन, प्रैक्टिकल का डिस्कशन हम नहीं करेंगे। टर्म वन में आपका कौन कौन सा है देख लीजिए। यदि आपने अभी आपका पेपर आने ही वाला है जस्ट आपसे सेवन टू एट डेज दिन बाद, और यदि किसी बच्चे ने अभी तक मतलब आप उसका ट्वेंटी परसेंट ही प्रिपरेशन है तो then he will start the video. Then आप स्टार्ट करिए वीडियो देखना है, सीरीज़ देखना, तीन से चार दिन में सारे वीडियोस आ जाएंगे। और एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है, उसमें से जाके आप चेक कर सकते हो कौन कौन सा वीडियो मैंने अपलोड किया है साइंस से रिलेटेड क्लास टेंथ का। और तो आप देख लो आप, क्योंकि और मुझे लगता है इससे बाहर कोई MCQ'S वाला सीरीज़ नहीं आने वाला है, ठीक है। सो, आपका जो Term 1 examination में जो आपका सबसे पहला चैप्टर है वो है केमिस्ट्री का, that is chapter one है आपका केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, जिसका आज हम MCQ'S करेंगे, ठीक है। MCQ'S करेंगे उसका सिंगल रिस्पॉन्स और मल्टीपल रिस्पॉन्स वाला क्वेश्चन करेंगे आज, ठीक। चैप्टर टू है acid base and salt, chapter three है आ, आपका मेटल एंड नॉन मेटल। इसी तरीके से आपका जो बायोलॉजी में चैप्टर सिक्स है लाइफ प्रोसेस, और इस तरीके से आपका नेचुरल फिनोमिना में जो यूनिट है उसमें टेन एंड इलेवन है चैप्टर, वो भी हम डिस्कशन करेंगे। ओके, सो टर्म टू की बात नहीं कर रहे अभी, बस टर्म वन की बात कर रहे हैं, क्योंकि आपका एग्जाम बिल्कुल आपके सर पे है और आपका मुझे लगता है बहुत ही कम प्रिपरेशन हुआ होगा। यदि कुछ बच्चों का होता है हर एक साल, तो यदि किसी वजह से, किसी रीजन की वजह से, तो कोई बात नहीं, आज हम करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है हमारा जो है chemical reaction and equation, chemical reaction and equation का जो ये चैप्टर है उसका हम MCQ'S करते हैं, ठीक है। सिंगल रिस्पॉन्स वाले क्वेश्चन का मतलब होता है बच्चों कि इसमें सिर्फ और सिर्फ वन ही आंसर होगा, मतलब चार ऑप्शन में से सिर्फ एक ही ऑप्शन आंसर होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। सो सबसे पहला क्वेश्चन है, देखिए गौर से पढ़िएगा कि electrolysis of water is a decomposition reaction. सभी को पता है, नहीं पता है तो समझ लो, जो इलेक्ट्रोलाइसिस होता है वाटर का वो एक डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता है, ठीक है, जिसमें क्या होता है आपका वाटर टूटता है, ठीक है। देखो क्या होता है, the mole ratio of hydrogen and oxygen, जो आप आपको मोल बताना है कि कितना, जब ये हाइड्रोलिसिस हो जाए, मतलब इलेक्ट्रोलिसिस हो जाता, हो जाता है ये वाटर का डिकम्पोजिशन रिएक्शन के द्वारा, तब इसका मोल क्या होगा, कितना कितना रेशियो में मोल होगा, ठीक है। तो अभी मैं इसको सिंपली मैं बता देता हूँ, जैसे एच टू ओ है, इसको जब हम इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, ठीक है, तो इसका क्या होता है, ठीक है, इसका होता है डिकम्पोजिशन रिएक्शन, जिसमें आपका हाइड्रोजन में लिबरेट होता है प्लस ऑक्सीजन में ऑक्सीजन बनता है, ठीक है। आप देखो यहाँ पर ये बैलेंस नहीं है, यहाँ पर हाइड्रोजन का दो यहाँ पे एटम है और यहाँ पे दो एटम है, बट यहाँ पे ऑक्सीजन का एक एटम है, यहाँ पे दो है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बैलेंसिंग करेंगे, ठीक। तो सबसे पहले यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, ऑक्सीजन को बैलेंस करते हैं, यहाँ पे टू लगा देते हैं। यदि हमने टू लगाया, यहाँ पे हाइड्रोजन फोर, फोर हो गया क्योंकि टू टू या फोर, और ऑक्सीजन बिल्कुल ठीक है, तो यहाँ पे भी क्या लगाना पड़ेगा, टू। तो अब देखो बनने के बाद बनने के बाद देखो ये इसका दो मोल और इसका सिर्फ और सिर्फ एक मोल, ठीक है, तो यही तो आंसर हो जाएगा टू ईच टू वन। समझ में आया? नहीं आया? मुझे उम्मीद है समझ में आ गया होगा, इसका आंसर बी हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन इसी तरीके से इजी तरीके से करते हैं अपना क्वेश्चन एंड, uh, ठीक। तो सेकंड क्वेश्चन है which among the following are the double displacement reaction. Double displacement में रिएक्शन में क्या होता है, मैं इसका जनरल एक बता देता हूँ, मैंने ये इसका थ्योरी भी पढ़ा हुआ है, यदि नहीं नहीं देखा आपने वीडियो तो जाके एक बार देख लो, थर्टी मिनट्स के लगेंगे अप्रॉक्स। जैसे ज-, देखो जैसे ए बी है, मान लो ए बी है और सी डी है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बता रहा हूँ मैं। तो इसमें क्या होता है, ए के साथ ये सी, ए के साथ ये, आ, सी आ जाता है, ए के साथ ए के साथ डी आ जाएगा और बी के साथ सी चला जाएगा, तो A D plus B C, इसी तरीके से डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखो P B C A C C U C L, plus P B C L two बन गया और सी यू, तो ये तो हो नहीं सकता। N A two S O four और B A C L two, और इधर देखो B S O four बन गया और ये एन ए सी एल, यही है इसका आंसर भैया, इसी यही है इसका आंसर। इसका आंसर ऑप्शन टू होगा क्योंकि इसमें सिंगल रिस्पॉन्स है तो आपको ये दोनों देखने की भी जरूरत नहीं, क्योंकि ये सिंगल रिस्पॉन्स बोल दिया गया ऑलरेडी, ठीक है। तो इसमें <clears throat> इसमें हाँ देखो क्योंकि अच्छा अच्छा इसका ऑप्शन भी दे रखा है यहाँ पे देखो, लेकिन ऑप्शन टू ही आंसर होगा इसका, ठीक है, बी ही आंसर होगा इसका, क्योंकि आप देखो ना सी देख लो, C plus O two, C plus O two ये क्या बना लिया, कार्बन डाइऑक्साइड बना लिया। तो यहाँ पे डबल डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है, कोई नहीं हो रहा, ठीक। चलिए क्वेश्चन थर्ड चलते हैं, which option denotes a double displacement reaction. जैसे मैंने अभी बताया तो ऑप्शन इसका सी आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखो डबल डिस्प्लेसमेंट मैंने बोला था ना, ए सी यहाँ पे दे रखा है प्लस बी डी, ठीक है। तो अब क्या होगा, ए डी बना लेगा प्लस बी सी बना लेगा इस तरीके से, तो this is called a double displacement reaction, इसका आंसर सी हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन फोर्थ की तरफ, that is आपका क्वेश्चन फोर्थ जो है वो है which of the following is a correct balanced equation. इसमें से बैलेंस्ड कौन सा इक्वेशन है, ठीक, चारों में से आपको बताना है। तो चारों में से आपका आंसर आप पहले सी देखो, चेक करो सी, कि मैं अभी देख के आया हूँ। आप, आप एक बार आप लोग को मुझे उम्मीद है कि बैलेंसिंग करना आता होगा, नहीं आता होगा तो एक बार जाकर थ्योरी वाला जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है ना वीडियो का, वो जाके देख लो, सब कुछ आ जाएगा। तो इसका आंसर सी होगा, क्योंकि देखो अब यहाँ पे मैं बता देता हूँ क्यों होगा सी, रीजन देता हूँ मैं। अब यहाँ पे देखो एफ ई है, आ, ये रिएक्शन क्या वाटर के साथ, तो क्या बना लिया, बना लिया F E three O four plus H two liberate हुआ। तो यहाँ पे देखो एफ ई का थ्री, थ्री एटम, तो यहाँ पे भी लगा दो। अब यहाँ पे हाइड्रोजन देखो दो है, ठीक है, ऑक्सीजन यहाँ पे चार है, तो यहाँ पे भी चार लगेगा ना, ठीक है। और यहाँ पे क्योंकि अब चार, अब हाइड्रोजन कितना हो गया, एट हो गया, तो यहाँ पे भी चार लगा दो, देखो है बिल्कुल है ना, तो यही इसका आंसर होगा सी। चलिए तो इसका आप चल चेक करते हैं, आ, अब हम करते हैं फिफ्थ, फिफ्थ करेंगे तो फिफ्थ में देखते हैं क्या है कि फिफ्थ जो क्या आपका क्वेश्चन है, अ रिएक्शन विच, इन विच, एक रिएक्शन ऐसा जिसमें ये एक साथ लिख दिया गया है, थोड़ा सा स्पेस नहीं है, थोड़ा सा स्पेस नहीं दिया गया तो उसके लिए कोई बात नहीं, देखते हैं। A reaction, a reaction in which a single product is formed, मतलब एक ही प्रोडक्ट फॉर्म होता है बाद में, फ्रॉम टू और मोर रिएक्टेंट, मतलब दो और मोर रिएक्टेंट बना, मतलब मिलके सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बनाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं। तो ऑब्वियसली जब ऐसा मैंने बताया था थ्योरी में कि जब दो या दो से ज़्यादा मिलके कोई एक कंपाउंड बना ले, ठीक है, या फिर एक ही प्रोडक्ट बना ले, तो उसे हम कहेंगे सब मिलके कंबाइन हो गए और कॉम्बिनेशन रिएक्शन बना दिए, ठीक है। कॉम्बिनेशन रिएक्शन में क्या होता है, सब मिलके कंबाइन हो जाते हैं, ठीक है, इसका आंसर ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन सिक्स यहाँ से शुरू है, देखो यहाँ से गौर से देखना, यहाँ पे लिखा हुआ है question six, which is the following marble का फॉर्मूला बताना है, which what is the chemical formula of marble, chemical formula of marble, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है, ये फिफ्थ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये एक सिक्स क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सेवन्थ क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मार्बल का जो केमिकल फॉर्मूला होता है ना बच्चों, वो होता है आपका सी ए सी ओ थ्री, यानी कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक, इसका आंसर सी हो जाएगा। अब, अब, अब ये क्वाइकलाइम का जो मैंने बोला ही था जब मैं थ्योरी पढ़ा रहा था कि आप क्वाइकलाइम का हो तो आपका फॉर्मूला आना ही चाहिए, ठीक है। तो इसका क्या होता है, C A O, that is quicklime, इसका आंसर हो जाएगा सेवन का सी ए ओ। समझ में आया? सेवन्थ क्वेश्चन का आंसर भी समझ में आ गया मुझे उम्मीद है। अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर एट है कि what is observe in a solution of potassium iodide, यानी potassium iodide added to an silver nitrate solution A G N O three जब ऐड किया जाएगा, ठीक है। तो क्या एक solution of potassium iodide is added to silver nitrate solution में यदि हम पोटेशियम आयोडाइड को ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, ठीक। तो बेसिकली क्या होता है, white precipitate of silver iodide is formed, ठीक है, व्हाइट प्रेसिपिटेट बन जाता है सिल्वर आयोड सिल्वर आयोडाइड का, यानी ए जी आई कंबाइन हो जाते हैं और ये व्हाइट प्रेसिपिटेट बना लेते हैं, ठीक, व्हाइट पीपीटी बना लेता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। ओके, चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। That is the following reaction is example of a, इसमें ये जो एग्जाम्पल दे रखा है आपको उसका आंसर आपको बताना है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि इसमें से ये कौन सा the following reaction is an example of किसका एग्जाम्पल है, ये जो क्वेश्चन नाइन है इसका, तो इसका देखो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, देखो एन एच थ्री है, ओ टू है plus N O two, N O है, तो यहाँ पे कहीं कहीं डिस्प्लेसमेंट तो हुआ ही है, एच टू ओ भी बना है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं एक बार इसका ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। इसका ऑप्शन है one and fourth and two and third and one and three and third and fourth, ठीक है। तो नाइन्थ का आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी आंसर होगा one and third. One and third मतलब कि यहाँ पर क्या हो रहा है, सबसे पहले तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट तो हो ही रहा है जैसे मैंने बोला, ठीक। तो वन एंड थर्ड में क्या है, देखो यहाँ पे वन और थर्ड होगा, क्योंकि उसका ऑप्शन नीचे दे रखा है। तो यहाँ पर बेसिकली नाइन्थ का आंसर सी है, ठीक। तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट तो हो ही रहा है और यहाँ पे रिडॉक्स रिएक्शन भी हो रहा है, रिडॉक्स रिएक्शन भी हो रहा है, ठीक है, यानी ऑक्सीजन आके एनओ में जुड़ रहा है इस तरीके से, तो रिडॉक्स रिएक्शन भी हो रहा है। चलिए चलते क्वेश्चन टेन की तरफ। That is which are the following reaction is not correct, कौन सा करेक्ट नहीं है? तो मैं बता दूं ये जो पहला वाला जो है ना आपका वही करेक्ट नहीं है, Z N C S O four, Z N S O four C U, क्योंकि यहाँ पर जो जिंक है ना, ये जिंक और कॉपर में ये चीज़ होता है, ठीक है। तो ये रिएक्शन आपका गलत नहीं है, क्योंकि गलत है, एब्सोल्युटली रॉन्ग है, क्योंकि आ, अब जाके ये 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 जो ये जो टॉपिक है मैंने पढ़ा रखा है, जिंक और सी ओ एस फोर में ये रिएक्शन आपका इस तरीके से बनना चाहिए। जिंक और सी ओ एस फोर जो रिएक्शन है इसमें कॉपर नहीं, इसमें जिंक के साथ सल्फेट नहीं बनता है, कॉपर नहीं बनता है। मैंने थ्योरी में करा रखा है, जाके चेक कर लो, ठीक है। इसका आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन इलेवन करते हैं। इलेवन में है if a substance if a substance lose oxygen और gain hydrogen then reaction is said to be, तब रिएक्शन क्या कहलाएगा भैया? रिएक्शन तो रिड्यूस हो जाएगा ना, रिडक्शन रिएक्शन, ठीक है, बी आंसर हो जाएगा इलेवन का। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का देखते हैं। Some metals is tarnish tarnish मतलब खराब हो जाता है by substances around them such as moisture जब आ जाता है when left और some time when it is process is called corrosion, ठीक है। सो क्वेश्चन इसका कोरोजन होगा, कोरोजन ही तो होगा क्योंकि मैंने करा रखा है आपका थ्योरी में भी कि जब हम किसी भी you know एक मेटल को छोड़ देते हैं, एक्सपोज छोड़ देते हैं in the presence of air, moisture में, वाटर में, तो वो क्या होता है, मतलब वो टार्निश हो जाता है, यानी कि वो उसमें क्या होता है, जंग लग जाता है, ठीक है। तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं कोरोजन, यानी कि जंग लग गया, ठीक। क्वेश्चन नंबर थर्टीन चलते हैं। That is respiration is an, respiration is an, respiration क्या है? बेसिकली रेस्पिरेशन जो है एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, क्या है? मैंने ये करा रखा है आपके जो थ्योरी वाले में। यहाँ पे तो मैं सिर्फ MCQ'S कराने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपका क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है कि रेस्पिरेशन में से एनर्जी या फिर हीट रिलीज होता है, ठीक है। जो रेस्पिरेशन एक प्रोसेस है जो हम करते हैं तो उसमें ह्यूमन बींग्स में भी होता है, तो रेस्पिरेशन जो हो, मतलब होता है, ठीक है, लिविंग बींग्स में, तो यहाँ पे क्या होता है, एनर्जी रिलीज होता है। That is B answer हो जाएगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन फोर्टीन चलते हैं कि keeping food in air tight container helps to slow down. यदि हम क्या करें, फूड को हम एक एयर टाइट कंटेनर यानी कि लाइक रेफ्रिजरेटर में रखते हैं, तो उससे उस उसमें से क्या होता है, हमें क्या हेल्प करता है कि हेल्प क्या होता है कि ऑक्सीडेशन नहीं होता फूड का। फूड का यदि हम बाहर में रख देते हैं ना, वो थोड़ी देर बाद ऑक्सीडाइज हो जाता है और खराब हो जाता है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, सी। क्वेश्चन फिफ्टीन चलते हैं। चलिए question fifteen, that is when a when a single reactions break down into a simpler product, यानी कि एक हमारे पास एक एक रिएक्टेंट है समझ लो, ठीक है, और उसमें से हम दो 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 प्रोडक्ट बन गए, तो क्या हुआ, ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन तो हुआ, डिकम्पोजिशन सॉरी डिकम्पोजिशन रिएक्शन तो हुआ कि डिकम्पोज हो गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी।
क्या होगा इसका आंसर? सी होगा। चलिए मल्टीपल रिस्पॉन्स वाला क्वेश्चन आ गया बच्चों। मल्टीपल रिस्पॉन्स वाला क्वेश्चन यानी कि इसका ऑप्शन एक भी ठीक हो सकता है, दो भी ठीक हो सकता है, थ्री भी ठीक हो सकता है और ऑल ऑफ the above भी ठीक हो सकता है, ठीक है। तो उसी के हिसाब से हम क्वेश्चन करेंगे। That is question number one आ गया हमारे सामने। और इसमें मल्टीपल रिस्पॉन्स वाले क्वेश्चन में सबसे पहला क्वेश्चन है which among of, uh, is the following is, uh, which among the following is an exothermic reaction. सबसे पहले मुझे एक्सोथर्मिक रिएक्शन का मतलब पता होना चाहिए इस क्वेश्चन को करने से पहले। तो एक्सोथर्मिक क्वेश्चन का मैंने एक्सोथर्मिक रिएक्शन का पहले बता दिया, जिसमें से हीट और एनर्जी क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है। That is called exothermic reaction. And, uh, ठीक, एक्सो मीन्स कुछ रिलीज हो रहा है, ठीक है। सो हमारा क्वेश्चन जो है वन, उसका आंसर क्या होगा? हमारे रेस्पिरेशन भी है एक्सोथर्मिक रिएक्शन, अभी मैंने पहले ही पढ़ा दिया है, और इसका डिकम्पोजिशन, डिकम्पोजिशन ऑफ वेजिटेबल ये भी है, और बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस ये भी है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए, बी और सी, तीनों ही इसका आंसर होगा, क्योंकि मल्टीपल रिस्पॉन्स क्वेश्चन है तो हो सकता है तीनों ही, तीनों ही आंसर होगा इसका, ठीक है। Identify the combination reaction given below. इसमें से हमें कॉम्बिनेशन रिएक्शन पता करना है, जिसमें से क्या होता है कि हमारे दो या तीन रिएक्टेंट मिलके, ठीक है, एक ही प्रोडक्ट बनाते हैं, that is called combination reaction, ठीक। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन में हम देखेंगे सबसे पहले कि हीटिंग ऑफ फेरस सल्फाइड नहीं, ठीक है, reaction of quicklime with water, यदि हम क्वाइकलाइम यानी कि सी ए ओ को हम यदि वाटर के साथ रिएक्शन करेंगे तो यस यहाँ पे ये क्या हो रहा है, एक ही बना लेगा, C O H twice, C O H twice यदि that is slake lime बना लेगा, तो ये तो हमारा एक है ही, ठीक, हमारा बी आंसर तो है ही। अब चलिए सिक्स सिक्स से burning of coal, it is also a it is also a combination reaction and formation of water from hydrogen and oxygen. यदि हम हाइड्रोजन और प्लस ऑक्सीजन को मिला दे तो वाटर बनता है, ठीक है, वाटर बनता है बच्चों, तो it is also a combination reaction. तो हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा टू का। सेकंड का आंसर देखो यहाँ पे हो जाएगा बी, सी और डी। मुझे उम्मीद है आपको ये सेशन बहुत अच्छा लग रहा होगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा, और यदि कुछ नहीं समझ में आ रहा तो मुझे कमेंट करके बता दो कि क्या वो नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन है कि which among the following, uh, is और आर अ केमिकल रिएक्शन। इसमें से चारों में से कौन सा एक केमिकल रिएक्शन है, एक या फिर एक से ज़्यादा भी हो सकता है। तो souring of a milk is also a chemical reaction. Uh, अब यहाँ पे कटिंग ऑफ वुड नहीं, ये केमिकल कोई रिएक्शन है कि हम लकड़ी काट रहे हैं, ये केमिकल रिएक्शन है। Cooking of food it is also a chemical reaction. Burning, burning is also chemical reaction. So यहाँ पे हमारा सॉरी बी नहीं, यहाँ पे सी, uh, सी, सी और डी, यहाँ पे ऑप्शन मैं फिर से रिपीट करता हूँ। Souring of milk that is a chemical reaction, cutting of food is not a chemical reaction, cooking of food that is a chemical reaction and burning is a chemical reaction. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए सी डी, इसका बी ही आंसर सही नहीं होगा, बाकी तीन सही होगा, ठीक है। अब यहाँ पे करना है कि identify endothermic reaction given below. आपको एंडोथर्मिक जिसमें हीट और एनर्जी लगता है बच्चों, हीट और एनर्जी जिसमें लगता है, ठीक, तो बेसिकली वो एंडोथर्मिक रिएक्शन वो होता है। तो इसमें से सबसे पहले हमारा रेस्पिरेशन इज, रेस्पिरेशन तो हमारा एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो ये भैया आंसर ये तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। Photosynthesis yes B is endothermic reaction. Melting of ice cube yes it is also a, मतलब आइस क्यूब का पिघलना is also a endothermic reaction, क्योंकि इसमें हम हीट रिलीज हो रहा है। जब हम आइस को बाहर निकालते हैं रेफ्रिजरेटर में से तो कुछ ना कुछ तो रूम टेम्परेचर पे आ जाता है हमारा आइस, तभी तो पिघलना शुरू कर देता है, वाटर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है, इसीलिए, ठीक है। अब reaction of silver bromide in sunlight, ठीक है, तो it is also a endothermic reaction, ठीक है। फोर्थ हो गया क्वेश्चन। अब हम करते हैं हमारा fifth question, that is fifth question है हमारा क्या कि how can we prevent rancidity. Rancidity को हम किस तरीके से, हम रेंसिडिटी से हम बचाव कर सकते हैं किस तरीके से, ठीक है, हम अपने फूड को बचाव कर सकते कर सकते हैं रेंसिडिटी से। तो सबसे adding antioxidant, yes it is option, हमने करा रखा है रेंसिडिटी वाला टॉपिक, जाके चेक करो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, थ्योरी वाला पार्ट में मिल जाएगा। Storing of food in airtight container, yes it is also हम मेथड है जिससे बचा सकते हैं रेंसिडिटी होने से अपने फूड को। Replacing oxygen in the container with another gases, yes हम क्या कर सकते हैं, ऑक्सीजन को से रिप्लेस कर, ऑक्सीजन को रिप्लेस कर सकते हैं किसी अनदर गैस में, आ, किसी जिस कंटेनर हमने खाना रखा हुआ है। It is not possible to prevent rancidity, ये तो हमारा डी आंसर गलत होगा, बाकी जो ए बी सी है तीनों ही सही होगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। Thank you so much for watching my video, and यदि आपको ये पसंद आया तो please subscribe my YouTube channel, और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको कैसा लगा ये सेशन। और मुझे उम्मीद है ये, ये जो पंद्रह क्वेश्चन हमने किए हैं आज, पंद्रह बीस क्वेश्चन, उससे आपको जरूर हेल्प हुआ होगा और आप जरूर ही धमाल मचाओगे अपने Term 1 examination में। ये ट्वेंटी क्वेश्चन आज हमने किए हैं, ठीक है। तो जो असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिख रहा है वो भी मैं कराऊंगा यदि आप लोग बोलोगे तो, नहीं तो अभी तो मैं MCQ'S का सीरीज स्टार्ट कर दूँ, सिर्फ और सिर्फ MCQ'S ही कराऊंगा। यदि असर्शन रीजन वाले बोलोगे तो मैं दूसरा वीडियो बना दूंगा उसके लिए भी। So thank you so much. आप इसी तरीके से ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मुझे मोटिवेट मोटिवेशन मिलता रहे और आपके एग्जाम से एक दिन पहले तक भी मैं आपके लिए MCQ'S का इतना भरमार लगा दूँ कि, कि पेपर में वही वही आएंगे, ठीक है। मैं गारंटी दे देता हूँ, फिर वही वही आएंगे पेपर में, ठीक। इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला, मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। इसी तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं और इसी तरह के क्वेश्चन का यही क्वेश्चन ना रिपीट हो जाए आपके एग्जाम में, ठीक। तो आप उम्मीद है आपको ये आता होगा, ठीक है, क्योंकि मैंने भी अच्छा खासा स्कोर किया है और 96.2 परसेंटेज मैंने ट्वेल्थ में स्कोर किया था। तो आप उम्मीद कर देख सकते हो कि मतलब इतना मैंने किया था 96.2 परसेंटेज, तो कुछ तो बात होगा कि मैंने किया था। तो thank you so much, okay.